हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। इस worksheet को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि आप सभी डेली, वीकली, मंथली और बहुत सारे प्राइसेस हमारे यहाँ जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना होता है वीडियो को लाइक, चैनल को कर लेना होता है सब्सक्राइब, फुल वीडियो को वॉच करके कमेंट करना होता है और इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होता है। अगर आप ऐसा करते हो, आप में से कोई तीन लक्की विनर होंगे जो मंथली, तीन होंगे जो वीकली प्राइस जीतेंगे। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है प्यारे बच्चों, ये पठन अभियान की गतिविधि पत्रक है, यानी कि readingcampaign की activitysheet संख्या 26 है, जो कि class 6 की है और आज की डेट क्या है, सात सत्रह दो दो हज़ार बाईस है। यहाँ पर आपको अपना नेम, यहाँ अपनी टीचर का नेम लिखना है और ये एस सी आर टी के द्वारा आती है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है, नीचे दी गई कहानी को ध्यान से पढ़ें और नीचे दी गई गतिविधि को पूरा कीजिए। किसी घने जंगल में गिद्ध का एक झुंड रहा करता था। उनका पूरा झुंड एक साथ उड़ान भरता और साथ ही शिकार करता था। कहने का क्या मतलब है, एक घना जंगल था और वहाँ पर क्या थे, गिद्ध का एक झुंड रहा करता था, जो क्या करता था, पूरा झुंड एक साथ उड़ा करता था और एक साथ शिकायत, शिकार किया करता था। एक बार वो सभी उड़े, उड़ते उड़ते किसी टापू पर पहुँच गए। क्या हुआ, वो सभी उड़ते उड़ते क्या हुए, एक टापू पर पहुँच गए। वहाँ पर बहुत सी मछलियाँ और मेढक रहा करते थे। वहाँ उन्होंने वहाँ टापू पर बहुत अच्छा लगा। उन्हें खाने पीने और रहने की सारी सुविधाएँ उस टापू पर मौजूद थीं। सभी गिद्ध उस टापू पर रहने लग गए। अब उन्हें शिकार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता था। सभी बिना किसी मेहनत के भरपेट भोजन करते और टापू पर आलस से जीवन जीने लग गए। क्या हुआ, कहने का मतलब क्या है, जो गिद्ध थे उन्हें एक टापू पर वह पहुंचते हैं, वहाँ पर खाने पीने की सारी सुविधाएं हुआ करती थीं और वह टापू पर रहने लग गए और आलस भरे जीवन को क्या करने लग गए, बिना शिकार किए उन्हें खाने को मिल जाता भरपेट और वह उसी टापू पर रहने लग गए, जीवन बिताने लग गए। उस झुंड में एक बूढ़ा गिद्ध रहा करता था। अपने साथियों की आलस भरी दशा देखकर उसे चिंता होने लगी। वहाँ पर क्या था, एक बूढ़ा गिद्ध रहा करता था जिसने इस चीज़ को देखकर उसे क्या होने लगी, बहुत ज़्यादा चिंता होने लगी। वह गिद्धों को कई बार चेतावनी देता कि मित्रों, हमें फिर से शिकार के लिए उड़ान भरनी चाहिए ताकि हम अपनी शिकार करने की कला को मजबूत बनाए रखें। कहा उसने कि जो मित्रों है, हमें वापस से शिकार करने के लिए उड़ान भरनी चाहिए जिससे हम उस कला को मजबूत बनाए रखें। अगर ऐसे ही आलस करेंगे तो एक दिन हम शिकार करना तक भूल जाएंगे। उसने कहा हम शिकार तक करना भूल जाएंगे, ठीक है। इसलिए हम जल्द ही पुराने जंगल में वापस जाना चाहिए और हमें पुराने जंगल में क्या है, वापस जाना चाहिए। उस बूढ़े गिद्ध की सलाह सुनकर सभी गिद्ध हंसने लगे और वह कहकर मजाक उड़ाने लगे कि वह हमें आरामदायक जीवन छोड़कर जाने की सलाह दे रहा है। ठीक है, जो बाकी गिद्ध थे उन्होंने क्या कहा कि ये जो है बूढ़ा गिद्ध, ये हमें आरामदायक जीवन छोड़कर, ठीक है, मेहनत भरे जीवन को बिताने की सलाह दे रहा है। इस प्रकार से श्रेष्ठ गिद्धों के झुंड में से एक टापू से जाने से मना कर दिया। ठीक है, झुंडों ने क्या कर दिया, टापू से जाने को मना कर दिया। इसके बाद वह बूढ़ा गिद्ध अकेले ही वापस जंगल लौट गया। वो क्या हुआ, जंगल वापस लौट गया और कुछ दिनों के बाद उसे बूढ़े गिद्ध ने सोचा कि बहुत समय हो गया है, चलो उस टापू पर चल, उस टापू पर जाते हैं जहां वह अपने साथियों से मिलकर आया था। ठीक है, और बूढ़ा गिद्ध क्या हुआ, कहा कि चलो उस टापू पर चलते हैं जहाँ पर हम क्या है अपने गिद्धों को छोड़कर आए थे। वह बूढ़ा गिद्ध जैसे ही टापू पर पहुंचता है, वहां की दशा देखकर वह हैरान रह गया। वहाँ का दृश्य बहुत भयानक था। कैसा था? बहुत ही ज़्यादा भयानक वहाँ का दृश्य था। उस टापू पर मौजूद सभी गिद्ध मर गए थे, वह सिर्फ उनकी लाशें ही पड़ी थीं। तभी उसने कोने में एक घायल गिद्ध देखा। उसने कोने में क्या देखा? एक घायल गिद्ध देखा। उसके पास गया और वह वहाँ की दशा के बारे में पूछा। उसने बताया कि पहले तो हमें बिना मेहनत के भरपेट भोजन करते रहे, परंतु समय बीतने के बाद उस टापू पर मछलियाँ और मेढक कम होने लग गईं। धीरे धीरे वह भोजन समाप्त हो गया, क्योंकि हमें बहुत समय से ऊंची उड़ान का अभ्यास नहीं करा था तो हम शिकार करना ही भूल गए। इस प्रकार से भूख से हम एक एक कर कर मरने लग गए और घायल गिद्ध बहुत बातें सुनकर बूढ़े गिद्ध को बहुत दुख हुआ और निराश बूढ़ा गिद्ध वापस जंगल चला गया। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। तो यहाँ पर क्या बताया गया कि ये हमें निरंतर अभ्यास करते रहना चाहिए। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है और कभी भी हमें अपने आरामदायक जीवन के लिए मेहनत के जीवन को नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि मेहनत जो है हमारे शरीर को मजबूत करती है। याद रखिएगा बेटा इस बात को, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। दी गई कहानी में जिन शब्दों को पढ़ने और अर्थ समझने में कठिनाई महसूस हुई है, उनकी सूची बनाकर घर के सदस्यों या अपने शिक्षक या शिक्षिकाओं के साथ उन शब्दों के अर्थ के उच्चारण को सीखें। अर्थ और उच्चारण दोनों को सीखना है, तो चलिए हम उन शब्दों को ढूंढते हैं और उनकी सूची बनाते हैं, उनके अर्थ और उच्चारण दोनों को सीखते हैं। ठीक है, मैं आपको वो सूची अभी बनाकर दिखाता हूँ।
तो प्यारे बच्चों, इस प्रश्न नंबर एक का उत्तर लिख लीजिए, टापू। टापू का अर्थ क्या होता है? जमीन का वह भाग जो चारों ओर पानी से घिरा हो। इसके बाद अगला प्रश्न क्या है, अगला पॉइंट क्या है इसका? सुविधाएं, अच्छी व्यवस्था। चेतावनी का मतलब क्या होता है? सावधान करने के लिए कहे जाने वाली बात। और निराशा का मतलब क्या होता है? जब आशा का अभाव हो जाता है। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, यदि आप बूढ़े गिद्ध से कुछ सवाल पूछने होते तो क्या पूछते और बूढ़ा गिद्ध उन प्रश्नों का क्या उत्तर देता? कोई तीन सवाल बताइए, बनाइए और उनके उत्तर भी लिखिए। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। तो बच्चों इस प्रश्न का उत्तर लिख लीजिए, ठीक है, कि बूढ़े गिद्ध से अगर हमें कुछ सवाल पूछने होते तो क्या पूछता। तो प्रश्न नंबर दो का उत्तर हो जाएगा, यदि मुझे बूढ़े गिद्ध से सवाल पूछने होते तो मैं पूछता ऊंचाई से धरती कैसी दिखती है? तो उसका उत्तर होता ऊंचाई से धरती अत्यधिक सुंदर दिखती है। आपको ऊंचाई से डर नहीं लगता? नहीं, मुझे यहाँ चाय नहीं होगा बेटा, यहाँ ऊंचाई लिख लेना, ठीक है, सॉरी ऊंचाई यहाँ पर होगा जहाँ चाय लिख दिया, मुझसे गलती से वो चाय लिख गया है, आप ऊंचाई कर लेना। ऊंचाई से डर नहीं लगता है बल्कि अच्छा लगता है मुझे ऊंचाई पर उड़ना, ठीक है। इसके बाद क्या आप मेरे मित्र बनोगे? हाँ मैं आपका मित्र बनूंगा, आज से हम दोस्त हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है बच्चों, ठीक है, एक बार आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ, आप देख लो ये सारे प्रश्न। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, बूढ़े गिद्ध की किन्हीं तीन विशेषताओं के बारे में लिखिए। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। तो बच्चों प्रश्न नंबर तीन, बूढ़ा गिद्ध की तीन विशेषताएं जो लिखनी है उसके बारे में लिख लीजिए। पहली, बूढ़ा गिद्ध अत्यधिक मेहनती था, बूढ़ा गिद्ध अनुभवी था, बूढ़ा गिद्ध आलसी नहीं था। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बच्चों अगला प्रश्न क्या है, इस कहानी से आपने क्या सीखा, अपने शब्दों में उत्तर लिखिए। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर। तो बच्चों इस अंतिम प्रश्न का उत्तर लिख लें। हमने इस कहानी से सीखा है कि हमें अपने जीवन में आलस को छोड़कर निरंतर अभ्यास करते रहना चाहिए और मेहनत करते रहना चाहिए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो प्यारे बच्चों आगे आपकी कार्यपत्रिका ये वाली होती है, यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।